Hello friends, welcome to my channel Savi's classes. आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप दो से तीन साल के बच्चे को क्या पढ़ा सकते हैं। दो से तीन साल का बच्चा जो होता है वो लिखने में इतना इंटरेस्ट नहीं लेता है। उसको अगर आप लिखने को भी देंगे तो वो स्क्रबल ही करेगा पेज में। इसलिए आप दो से तीन साल के बच्चे को आप ज़्यादा से ज़्यादा लर्न कराइए हर चीज़। फिर वो चाहे अल्फ़ाबेट हो या हिंदी वर्णमाला हो या व्हीकल्स नंबर्स, कलर, शेप, ये सब चीज़ें हों। आप इसके लिए एक बुक ले सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने एक बुक ली हुई है ऑल इन वन। इसमें ये सभी चीज़ें दी हुई हैं जो हम अपने बच्चों को दो से तीन साल के बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो आइए देखते हैं इस बुक के अंदर क्या क्या है। इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कैपिटल लेटर में भी ए दिया है और स्मॉल लेटर में भी ए दिया है और साथ में ऑब्जेक्ट भी दिया है ए फॉर एप्पल। तो आप उनको कैपिटल लेटर में भी ए बताइए और स्मॉल लेटर में भी ए बताइए और साथ में A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, ये भी बताइए। आप एकदम से उनको स्टार्ट मत कीजिए कि वो ए से जेड तक पूरा लर्न ही कर ले। आप उसको रेशियो में बांट दीजिए, फाइव फाइव का रेशियो आप रख दीजिए। जैसे कि आप ए से शुरू करिए और ई तक उनको एक दिन में लर्न कराइए। ए से ई तक आप लर्न कराइए, फिर उससे ही संबंधित आप कोई वर्कशीट उसको दीजिए। ए से ई तक आपने अल्फ़ाबेट एक तरफ लिख दीजिए, फिर ए से ई के आप ऑब्जेक्ट्स बना दिए और फिर उनसे कह दीजिए मैच करें। अगर बच्चा उनको अच्छे से मैच कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि उनको ए से ई तक का कॉन्सेप्ट अच्छे से लर्न हो गया है। ऐसे ही फिर धीरे धीरे करके आप पूरा उन्हें अल्फ़ाबेट लर्न करा दीजिए। और फिर आप आगे देखिए, इसमें हिंदी वर्णमाला भी दी है। यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि वॉवेल और कॉन्सोनेंट का भी इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया हुआ है, मगर ये आगे चल के बच्चे सीखेंगे। अभी टोडलर्स को ये कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आएगा, तो आप इसको स्किप कर दीजिए। फिर यहाँ आप देख पा रहे होंगे हिंदी वर्णमाला दी है, इसमें भी आप वही रेशियो रखिए, पाँच पाँच का रेशियो रखिए, आ से अनार, आ से आम, ऐसे पढ़ाइए। आप इसमें आ से आह तक उनको सिखाइए। जब आप स्वर सिखा देंगे फिर आप पूरी स्वर के भी इसमें ही वर्कशीट बनाइएगा और ऑब्जेक्ट दीजिएगा, फिर उनसे मैच करवाइएगा। पहले थोड़ा थोड़ा ही बच्चों को सिखाइए, फिर धीरे धीरे करके आप हिंदी वर्णमाला भी उनको इसी टाइप में पूरा सिखा दीजिए। इसके बाद देखिए, नंबर्स दिए हैं वन टू टेन। छोटे बच्चों को पहले वन टू टेन तक ही सिखाइए और उनको इस टाइप से आप सिखाइए one dinosaur one one two two one two three three one two three four four. आप उनको काउंट करना सिखाइए। वो जब काउंट करेंगे तब उनको पता चल जाएगा कि कितने नंबर्स दिए हैं। टू नंबर्स दिए हैं, थ्री नंबर्स दिए हैं, फोर नंबर्स दिए हैं। वो काउंट करके ही उनको आप नंबर सिखाइए वन से लेके टेन तक का। फिर इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ गिनती भी दी है एक से सौ तक की, मगर ये बच्चे जब आप नर्सरी में जाएंगे, केजी में जाएंगे तब ये सीखेंगे। टोडलर्स के लिए वन टू टेन तक ही इनफ है। फिर आप देख पा रहे होंगे name of colours, red, pink, orange, yellow, sky blue, purple, green. यहाँ सारे कलर्स दिए आप देख पा रहे होंगे। बच्चों को बताइए कि रेड टमाटो भी होता है, एप्पल भी होता है, कुछ भी बता सकते हैं आप रेड से रिलेटेड जो भी ऑब्जेक्ट होते हैं। घर में भी जो चीज़ें होती हैं रेड कलर की, आप वो भी उनको बता सकते हैं। घर की चीज़ों को भी आप कलर से कनेक्ट करके उनको बताइए कि ये इस कलर का होता है, ये इस कलर का होता है। तो बच्चा जो आस-पास की चीज़ों को जितना ज़्यादा देखता है वो उतना ज़्यादा सीखता है। तो आप बुक से भी सिखा सकते हैं और घर में भी चीज़ों को आप बता सकते हैं कि ये चीज़ इस कलर की होती है, तो बच्चे कलर भी बहुत अच्छे से सीखेंगे। जैसे कि अगर आप उनको येलो कलर की टी शर्ट या येलो कलर की कोई भी ड्रेस पहनाते हैं तो आप बताइए बेटा आपने येलो कलर की ड्रेस पहनी है, रेड कलर की आपने कैप लगाई है, कुछ भी, तो उनको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा कि ये रेड कलर का है, पिंक कलर का है। कॉन्सेप्ट क्लियर कराना बच्चों को बहुत ज़रूरी होता है। फिर आगे आप देख पा रहे हैं यहाँ शेप्स दिए हैं, ओवल, रेक्टेंगल, स्क्वायर, सर्किल, त्रिभुज, सिलेंडर। आप उनको शेप भी बताइए, आप उनको ये भी बताइए कैरम बच्चे घर में खेलते ही हैं तो उनको बताइए कि कैरम स्क्वायर होता है, टीवी रेक्टेंगल होता है, एग ओवल होता है। आप सीडी रखती होंगे घर में, सीडी बता सकते हैं आप, सर्किल होती है। रोटी भी सर्किल होती है, रोटी से वो ज़्यादा रिलेट कर पाएंगे क्योंकि बच्चे रोटी तो रोज़ खाते ही हैं। तो जो चीज़ें वो रोज़ अपने डेली यूज़ में करते हैं, इन सब चीज़ों को आप उनसे रिलेट करिए। दैनिक जीवन से संबंधित जितनी चीज़ें होंगी अगर आप उनसे रिलेटेड कर बच्चों को पढ़ाएंगे तो उनको ज़्यादा समझ में आएगा। ये बच्चों का सबसे फेवरेट पार्ट्स होता है rhymes. Johnny Johnny twinkle twinkle early to bed one two buckle my shoe. ये पोयम बच्चों को बहुत ही छोटे पर से याद होती हैं। आप उनको किताब के माध्यम से भी पढ़ा सकते हैं या फिर आज तो यूट्यूब से भी बहुत अच्छी अच्छी राइम्स होती हैं, बच्चे देख के ही सीख जाते हैं। आप उनको राइम्स सिखा सकते हैं।
यहाँ हिंदी भी कविताएँ दी गई हैं, आप देख सकते हैं। वृक्ष लगाओ, गाजर और टमाटर, मछली जल की रानी है, हम सब नन्हे बच्चे। तो आप हिंदी में भी उनको कविताएँ सिखाइए और इंग्लिश में राइम्स भी सिखाइए। स्टोरी पढ़ना तो बच्चे तो पढ़ ही नहीं पाएँगे, अब इतने छोटे होते हैं। आप उनको स्टोरी पढ़ के सुना सकते हैं, साथ में आप उनका मॉरल भी बता सकते हैं। स्टोरी क्या होती हैं, नैतिक ज्ञान भी देती हैं बच्चों को। आप अच्छी अच्छी स्टोरी उनको सुनाइए, इससे उनका नैतिक ज्ञान भी मिलता है, उनको व्यवहार की भी शिक्षा मिलती है। और साथ में स्टोरी का मॉरल आप ज़रूर बताइए। तो बच्चों को इन सब चीज़ों को सिखाने से बचपन से ही अच्छी आदतें मिलती हैं, संस्कार मिलते हैं। तो अच्छी अच्छी स्टोरी आप खुद से भी उन्हें सुना सकते हैं। फिर यहाँ देखिए fruits, apple, mango, banana, papaya, watermelon, orange, pomegranate, लीची। आप ऐसे भी बता सकते हैं एप्पल रेड होता है, मैंगो समर सीजन में आता है। बच्चे इन सब चीज़ों को देखते भी हैं घर में भी। आप घर में भी जब फ्रूट्स आते हैं तो आप उनको उनके नाम इंग्लिश में, हिंदी में बता सकते हैं और सिखा सकते हैं। वेजिटेबल्स, आप उनको वेजिटेबल्स के नाम सिखाइए। ज़्यादा से ज़्यादा आप घर में जो चीज़ें होती हैं उनको आप उनको नाम बताइए और सिखाइए। इधर फ्लावर्स दिए हैं, रोज़, सनफ्लावर, लोटस, हिबिस्कस। और यहाँ व्हीकल्स, बच्चे तो घर में देखते हैं, अपने पापा के साथ घूमने जाते हैं, कार, साइकिल, बाइक तो सबके घर में होती हैं। आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी उनको बताइए, aeroplane, bus, train, auto rickshaw, आप उनको पब्लिक ट्रांसपोर्ट के बारे में भी जानकारी दीजिए और घर में भी जो आपके व्हीकल्स हैं उसके बारे में भी जानकारी दीजिए। फिर यहाँ आप देख पा रहे होंगे wild animals and pet animals का कॉन्सेप्ट दिया है। आप उनको वाइल्ड एनिमल्स के बारे में बताइए कि वाइल्ड एनिमल्स बेटा जंगल में होते हैं और पेट एनिमल हम घर में पालते हैं और कौन-कौन से एनिमल्स हमारे लिए यूज़फुल होते हैं, इसका भी उनको आप डिफरेंस समझाइए। बर्ड्स, कुछ बर्ड्स तो वो घर के आसपास अपने देखते भी होंगे तो वो जानते भी होंगे। और बाकी जो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पिकॉक है, तो आप ये ज़रूर बताइए कि जो पिकॉक होता है वो हमारा नेशनल बर्ड्स है। स्पारो, पैरट तो वो अपने घर के आसपास देखते ही हैं, पिगन, क्रो, ये तो घर के आसपास बर्ड्स होते ही हैं। तो अगर आपको घर के आसपास भी वो बर्ड्स देखते हैं तो ज़रूर बताइए कि इंग्लिश में इनको क्या कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं। आप देख सकते हैं रेप्टाइल्स, इंसेक्ट्स, आप बताइए कौन सा रेप्टाइल्स कितना डेंजरस होता है, हार्मफुल कौन से इंसेक्ट्स होते हैं, ये सब भी आप उनको बताइए। फिर आप यहाँ देख पा रहे होंगे नेशनल सिंबल्स, बच्चों को अपने देश के बारे में भी पता होना चाहिए कि हमारा नेशनल फ्लैग क्या है, नेशनल फ्लावर क्या है, नेशनल बर्ड क्या है। इन सब चीज़ों की जानकारी भी हमें बचपन से ही उनको देनी चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ इन्होंने महीनों के नाम और दिनों के नाम दिए। तो ये तो आप उनको रोज़ सिखा सकते हैं कि कौन सा दिन है आज। आप उनसे खुद पूछिए कि बेटा आज कौन सा डे है, वो खुद आपको बताएँगे। तो जितना बताएँगे कि कौन सा मंथ है, जनवरी है कि फरवरी, उनको बताइए आपका बर्थडे इस मंथ्स में पड़ता है, मेरा बर्थडे इस मंथ में पड़ता है। तो बच्चों को ऐसे आप मंथ्स और डे के बारे में सिखा सकते हैं। तो आपने देखा कि हम बच्चों को घर पे, टोडलर्स को घर पे क्या-क्या सिखा सकते हैं। ये बुक आप ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं या स्टेशनरी की दुकान पर भी आपको ये बुक मिल जाएगी। तो अगर मेरे वीडियो से आपको किसी भी तरह की कोई हेल्प मिलती है तो प्लीज़ कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.